हेलो एवरीवन, मैं उत्तम चौहान आप सभी का स्वागत करता हूं। देखिए, आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो कीबोर्ड से रिलेटेड रहेगा। इस टॉपिक के अंदर अपन कीबोर्ड की एक एक की को पूरी तरह से जानेंगे, इसकी एक एक जानकारी लेंगे कि कीबोर्ड की कौन सी की क्या कार्य करती है। ठीक है, इससे आप जो है एक कीबोर्ड की मास्टर बन जाओगे। यहाँ से आप जो है कंप्यूटर की स्पीड तो प्राप्त कर ही कर लोगे, कहने का मतलब कंप्यूटर के जो कार्य को करने की दर जो है उसको तो तेज़ करोगे ही करोगे, प्लस में आपको जितनी भी परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कीबोर्ड से रिलेटेड, उन क्वेश्चन को भी आप चुटकियों में हल कर दोगे। तो अपन जानते हैं कौन कौन सी की जो होती हैं कंप्यूटर के अंदर पाई जाती हैं और वो कार्य क्या करती हैं। देखिए, आइए जानते हैं। सबसे पहले अपन जानते हैं कि की जो होती है कितने प्रकार की होती हैं। देखिए, की जो होती हैं आपकी मेनली चार प्रकार की होती हैं। पहली तो आपकी अल्फ़ाबेटिकल की पाई जाती हैं, ये जो होती हैं आपकी अल्फ़ाबेटिक की कहलाती हैं। अल्फ़ाबेटिक का मतलब जिसके अंदर A B C D E F ये जो जितनी भी होते हैं अल्फ़ाबेटिक होती हैं उनको अल्फ़ाबेटिक की बोलते हैं, ए से लेकर जेड तक। इधर आपको नंबर की मिलती हैं जिनको आप क्या बोलते हो, आपको नंबरिक की बोलते हैं, अंकीय की बोलते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। उसके बाद यहाँ पर ऊपर जो होता है, यहाँ पर ये F1 से लेकर F5 तक इनको फंक्शन की बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फंक्शन की बोलते हैं। इससे रिलेटेड मैं एक चैप्टर बिल्कुल अलग से ही, एक टॉपिक बिल्कुल अलग से ही वीडियो अपलोड कर चुका हूं कि F1 का कार्य क्या है, F2 का क्या है और F12 का क्या है। F1 से F12 तक मैं जो है वीडियो आपको अपलोड कर चुका हूँ। ये प्लेलिस्ट में आप चेक करके आप देख सकते हो विद ट्रिक, इसके जितने भी फंक्शन हैं मैंने विद ट्रिक आपको करवाए हैं। उसके बाद अपन जानते हैं और कौन-कौन सी की होती हैं जो कंप्यूटर को कंट्रोल करने का कार्य करती हैं या फिर आपके स्पीड को क्या करती हैं, तेज़ करती हैं। देखिए, अगर इन कीज़ का आपको नहीं पता होगा तो आपकी स्पीड जो है कंप्यूटर की वो तो कम होगी ही होगी, प्लस आपको जो कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज होनी चाहिए वो भी आप नहीं ले पाओगे। और परीक्षाओं में कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज से रिलेटेड आपसे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अपन देखिए जानते हैं, एक एक की को जानते हैं। सबसे पहले देखना, यहाँ पर एडिटिंग की आपका ऑप्शन दिख रहा होगा। ये जितनी भी की हैं ये सभी की सभी एडिटिंग की कहलाती हैं, या फिर आप कह सकते हो कर्सर कंट्रोल की कहलाती हैं। एडिटिंग की के अलावा आप क्या कह सकते हो, कर्सर कंट्रोल की कहलाती हैं, कर्सर को कंट्रोल करती हैं। तो देखिए, अगर आप कहीं पर भी टाइप कर रहे हो, वर्ड्स के अंदर टाइप कर रहे हो, कहीं पर भी टाइप कर रहे हो, तो उसके अंदर अपन को मतलब सरल बनाने के लिए, उस किसी फंक्शन को करने के लिए इन कीज़ की आवश्यकता पड़ती है। जैसे कि मैं बताता हूँ कि अगर आपको किसी भी, अगर आपको किसी भी लाइन के अंत में जाना है, किसी भी लाइन के अंत में जाना है, तो आप किस की का प्रयोग करोगे। यहाँ पर एक की है जिसका नाम है एंड की। इस की का प्रयोग करके आप किसी भी मतलब कर्सर को कहाँ ले जा सकते हो, लास्ट में, लाइन के अंत में ले जा सकते हो। सेम ऐसे ही यहाँ पर एक होम की है, इस की का प्रयोग करके आप कर्सर को कहाँ ले आ सकते हो, शुरू में ले आ सकते हो। कहाँ पर ले आ सकते हो, शुरू में। इधर देखिए ये अप जाने की, कर्सर को अप करने की, ये कर्सर को डाउन करने की, ये कर्सर को लेफ्ट, ये कर्सर को ये राइट और ये कर्सर को क्या करती है, लेफ्ट करती है। कहने का मतलब ये सभी की सभी कर्सर कंट्रोलिंग जो आपकी कीज होती हैं। आपसे यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछ सकता, एंड और होम से क्वेश्चन पूछ सकता है। ये पूछा भी जा चुका है कि कर्सर को शुरू और अंत में ले जाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, होम और एंड का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद जानते हैं अपन, उसके बाद अपन चलते हैं और जितनी भी कंट्रोल की हैं वो कौन-कौन सी हैं। सबसे पहले तो कंट्रोल की के बारे में ही जानते हैं कि एक कुंजी होती है जिसको कहते हैं कंट्रोल की। एक इधर देखने को मिलेगी, एक आपको इधर देखने को मिलेगी। राइट हैंड और लेफ्ट हैंड साइड दो कंट्रोल की होती हैं। ये बात भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये कार्य क्या करती हैं, ये वैसे तो कोई कार्य नहीं करेंगी, लेकिन किसी अलग कुंजी के साथ मिलकर क्या करेंगी, अपने कार्य को संपन्न करेंगी। जैसे कि अगर आप कंट्रोल प्लस ए दबाते हो, कंट्रोल प्लस ए दबाते हो तो आपने जितना भी चीज़ टाइप कर रखी है वो पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, ऑल सेलेक्ट हो जाएगा। जैसे अगर आप कंट्रोल प्लस सी दबाते हो तो जो भी चीज़ अपन ने सेलेक्ट की थी वो क्या हो जाएगी, कॉपी हो जाएगी। अगर आप कंट्रोल प्लस वी दबाते हो तो वो क्या हो जाएगी, पेस्ट हो जाएगी। कहने का मतलब कंट्रोल के साथ किसी भी की का प्रयोग आप करते हो तो वो क्या करेगी, एक अलग से प्रयोग देगी। इसके लिए मैं आपके लिए एक सेपरेट वीडियो लेके आऊँगा कि कौन सी कंट्रोल की किसमें प्रयोग की जाती है। जैसे कंट्रोल प्लस सी से क्या होगा, कंट्रोल प्लस सी से क्या हो जाएगी, कॉपी हो जाएगी। कंट्रोल प्लस वी से क्या हो जाएगा, पेस्ट हो जाएगा। कहने का मतलब ये सभी वीडियो है ए से लेकर जेड तक, ए से लेकर जेड तक कंट्रोल के साथ जितनी भी की यूज की जाती हैं उन सभी के लिए मैं एक सेपरेट वीडियो आपके पास लेके आऊँगा। एक शॉर्ट वीडियो होगी जिसके अंदर मैं आपको सभी कीज़ के बारे में समझा दूंगा। अब देखिए उसके बाद, उसके बाद एक की होती है बेटा जिसको कहते हैं इंटर की। देखिए कंप्यूटर की सबसे इंपॉर्टेंट की होती है जिसको कहते हैं इंटर की। ये जो होती है आपकी एक इंटर की होती है, यहाँ पर भी आपको इंटर की मिलती है और एक इधर इंटर की मिलती है, दो इंटर की पाई जाती हैं। ठीक है, इसका कार्य क्या होता है, ये एक मुख्य कुंजी है जिसको ओके की तरह कार्य करती है। मतलब किसी भी चीज़ को सिलेक्ट करना है या ओके करना है या उसको क्या करना है, उसको सिलेक्ट कर लेना है, तो किस की का प्रयोग करते हैं, इंटर की का प्रयोग करते हैं। जैसे कुछ भी अपन ने, कुछ भी एक्स वाई जेड जो भी लिख दिया उसको अगर फिनिश करना है तो किसको मतलब आपको यूज़ करना है, इंटर की का प्रयोग करना है। उसके बाद, उसके पास बाद है एक shift key. shift key देखिए यहाँ पर आपको shift key देखने को मिलेगी। ये देखना, ये कंट्रोल के ऊपर एक की है जिसका नाम है shift key. इसका प्रयोग क्या किया जाता है, इसका प्रयोग किसी भी, देखिए कुछ एक इस टाइपिंग के अंदर देखिए ये लाइन, ये वाली लाइन देखना, इसके अंदर कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जिनमें दो दो लिखे हुए हैं। देखिए दो ऊपर एट द रेट, ठीक है, यहाँ पर तीन ऊपर हैश, हैशटैग। सेम ऐसे ही इधर आओगे, यहाँ पर कोमा, यहाँ पर स्लैश बार। कहने का मतलब जिस भी की के अंदर, एक की के अंदर दो दो की छुपी हो, वहाँ पर आप ऊपर वाली की का प्रयोग करने के लिए शिफ्ट के साथ उस की को दबाएंगे। देखिए अगर आप केवल इस की को दबाते हो तो दो दबेगा, लेकिन अगर आप शिफ्ट के साथ इसको दबाते हो तो क्या दबेगा, एट द रेट दबेगा। कहने का मतलब ये है कि ऊपर के संकेत को टाइप करने के लिए किस कुंजी के साथ मिलाया जाता है, शिफ्ट की कुंजी के साथ मिलाया जाता है। ये क्वेश्चन आ भी चुका है और बार बार पूछा भी जा चुका है, और वैसे भी स्पीड को तेज़ करने के लिए आप यूज कर सकते हो। आप कुछ भी टाइप कर रहे हो और आपको पता ही नहीं है कि एट द रेट कैसे आएगा, तो आप शिफ्ट के साथ क्या दबाओगे, दो दबाओगे। तो ऊपर वाली चीज़ों को यूज करने के लिए शिफ्ट का प्रयोग करना पड़ेगा। उसके बाद उसके बाद नेक्स्ट कुंजी है आपके पास एक, यहाँ पर देखना, यहाँ पर एक एस्केप कुंजी है, इसके बारे में जान लेते हैं। एस्केप कुंजी क्या होती है, तो किसी भी कार्य को, किसी भी कार्य को समाप्त करने के लिए या बीच में रोकने के लिए, किसी भी कार्य को क्या करने के लिए, रोकने के लिए, या फिर आप कह सकते हो समाप्त करने के लिए किस की का प्रयोग किया जाता है, एस्केप की का प्रयोग किया जाता है। कहने का मतलब इससे, इसको दबाने पर क्या हो जाएगा, कोई भी कार्य जो है वो क्या हो जाएगा, बीच में रुक जाएगा या समाप्त हो जाएगा। अगर आप कंट्रोल की के साथ एस्केप को दबाते हो तो स्टार्ट मेन्यू दब जाए, खुल जाएगा। मतलब कंट्रोल के साथ किसको दबाते हो, एस्केप की को दबाते हो तो क्या खुल जाएगा, स्टार्ट मेन्यू खुल जाएगा। तो आपसे ये भी पूछ सकता है स्टार्ट मेन्यू ओपन करने के लिए क्या यूज कर सकते हो आप, shortcut key. उसके बाद मैं बात करता हूँ बैक स्पेस का। देखिए ये की इंपॉर्टेंट की है बैक स्पेस। देखिए बैक स्पेस, बैक स्पेस में क्या होता है, किसी भी टाइप की हुई डाटा को, किसी भी टाइप की हुई सूचना को दाएं से बाएं, मतलब इस साइड अगर आपको क्या करना है, उसको डिलीट करना है, तो आप क्या किस का, की का प्रयोग करोगे, बैक स्पेस का। जैसे मैं लिख रहा हूँ उत्तम, ठीक है, और उत्तम लिखने में मैंने लिख दिया उत्तम की जगह उत्तन, तो अब मैं इस एन को काटने के लिए किसका प्रयोग करूंगा, बैक स्पेस का काम करूंगा और ये कट जाएगा। तो ये जो होता है ये दाएं से बाएं काटने के लिए, डिलीट करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, बैक स्पेस की का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद एक की होती है डिलीट की। देखिए यहाँ पर एक डिलीट की है, इससे आपको बैक स्पेस की तरह कार्य नहीं करेगी, ये पूरा का पूरा उत्तम को काट देगी। कहने का मतलब पूरी की पूरी लाइन को, अम, डिलीट करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, डिलीट की का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद, उसके बाद एक यहाँ पर देखना, यहाँ पे आना आप एक आपको मिलेगा कैप्स लॉक। देखिए इधर एक कैप्स लॉक का ऑप्शन है। देखिए कैप्स लॉक क्या करता है, आप अगर किसी भी कहीं पर भी टाइपिंग कर रहे हो तो आपको स्मॉल लेटर की ज़रूरत है, आपको स्मॉल लेटर तो होता ही है, लेकिन आपको किस लेटर की ज़रूरत है, स्मॉल के साथ आपको कैपिटल लेटर की ज़रूरत है, कैपिटल लेटर की। तो अब कैपिटल लेटर लाने के लिए आप किसको करोगे, कैप्स लॉक को दबा देंगे और सारी की सारी की किसमें चली जाएंगी, कैपिटल हो जाएंगी। क्या हो जाएंगी, कैपिटल। तो किसी भी की को क्या करने के लिए, कैपिटल करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, कैप्स लॉक का प्रयोग किया जाता है। तो अगर आप इसको सक्रिय कर दोगे, कहने का मतलब अगर आप इसको एनेबल कर देते हो तो टाइपराइटर में कैसे आ जाएंगे, जो है कैपिटल लेटर आ जाएंगे। अगर आप इसको डिसेबल कर देते हो तो क्या आ जाएंगे, स्मॉल लेटर आ जाएंगे। उसके बाद, उसके बाद जानते हैं, देखिए कंप्यूटर की में सबसे बड़ी की होती है जिसको कहते हैं स्पेस बार की। ये जो की है, ये, ये वाली की कहलाती है स्पेस बार की। ये स्पेस बार की क्या होती है, कीबोर्ड की सबसे लंबी की होती है और किन्हीं भी दो, अ, मतलब सेंटेंस के बीच में स्पेस देने के लिए, जैसे मैंने लिखा उत्तम और अब मेरे को चाहिए स्पेस, स्पेस देने के लिए किसका प्रयोग करूँगा, स्पेस बार का, और फिर क्या लिखूंगा, चौहान। तो इसका मतलब, कहने का मतलब किसी भी लेटर के बीच में स्पेस देने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, स्पेस बार का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद मैं बात करता हूँ नम लॉक का। देखिए अब एक यहाँ पर एक नम लॉक भी होता है। देखिए आप जब न्यूमेरिकल में जाओगे यहाँ पर एक होता है नम लॉक, ठीक है। नम लॉक, नम लॉक का प्रयोग किसके लिए किया जाता है, न्यूमेरिकल पैड को सक्रिय या निष्क्रिय करने के लिए। अगर आपको न्यू-, न्यूमेरिकल कोड को क्या करना है, सक्रिय या निष्क्रिय करना है, तो आप किसका प्रयोग करोगे, नम लॉक का प्रयोग करेंगे। क्लियर है। उसके बाद आपके पास कोई और, अ, की बचती है, बिल्कुल बचती है। एक आपके पास है विंडो की। देखना यहाँ पर, देखना एक विंडो यहाँ पर है, एक विंडो की यहाँ पर है। विंडो की भी कितनी होती है, दो होती हैं। तो स्टार्ट मेन्यू को खोलने के लिए, किसको खोलने के लिए, स्टार्ट मेन्यू को खोलने के लिए किस की का प्रयोग करेंगे अपन, अपन किस की का प्रयोग करेंगे, विंडो की का प्रयोग करेंगे। उसके बाद देखना एक की बचती है यहाँ पर टैब की। ये देखना यहाँ पर, देखना यहाँ पर एक की बच जाती है अपने पास जिसका नाम है टैब की। टैब की का प्रयोग क्या किया जाता है, देखिए किसी के अंदर एक स्पेस देना है आपको तो स्पेस बार का प्रयोग करेंगे, लेकिन अगर आपको कर्सर को पांच बार सरकाना है, मतलब एक दो तीन चार पाँच, ज़्यादा स्पेस की ज़रूरत है, कर्सर को पांच बार सरकाना है तो खिसकाना है तो किसका प्रयोग करेंगे अपन, टैब का प्रयोग करेंगे। तो क्वेश्चन कई बार आ जाता है, कर्सर को एक बार में पांच तारा स्थान आगे करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, टैब बार का प्रयोग किया जाता है। एक बार में, बार में पांच स्थान आगे हो जाएगा किस, किसका प्रयोग करने से, आपका टैब का प्रयोग करने से। तो ये अपने पास जितनी भी की थी कंप्यूटर से रिलेटेड की अपन ने जो है जानने की कोशिश की है, सभी कीज को अपन ने जाना है, सभी की के जो जितने भी फंक्शन है।